हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Champion Zaid पर। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद जैद और दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं घायल सैनिक की आत्मकथा। ठीक है, आज मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हिंदी का आत्मकथा आपको कैसे लिखना है, बिकॉज ये सेवन मार्क्स का आता है और बच्चों को सेवन में से साढ़े तीन चार मिल जाते हैं तो थोड़ा मामला ख़राब हो जाता है। इवेंचुअली पाँच मार्क्स का आता तो ज़्यादा बेटर रहता, क्योंकि पाँच में से साढ़े तीन not a bad, but सात में से साढ़े तीन बहुत गड़बड़ मार्क्स हो जाता है। तो इसीलिए सात में से छः मार्क्स या फिर साढ़े छः या फिर पाँच साढ़े पाँच इतना कैसे आप लेकर आओ, उसके ऊपर मैं आज आपके लिए वीडियो लेकर आया हूँ। तो पहले कुछ पॉइंट्स मैं बता देता हूँ। तो सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात, आत्मकथा में आप जब आत्मकथा लिखते हो तो वो आत्मकथा आपको स्टोरी की तरह नहीं लिखना है। जैसे मैंने बोल दिया किसान की आत्मकथा लिखो, तो ऐसा नहीं लिखना है कि एक किसान था, उसका जन्म हुआ था यहाँ पे, उसने ऐसा किया। नहीं, आत्मकथा है तो आप किसान हो ऐसा लिखो, मैं किसान हूँ, मेरा जन्म यहाँ हुआ था। मतलब आप अपनी कथा मुझे सुना रहे हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे बोलूँ कि अब अभी तक आपकी पूरी लाइफ बताओ मुझे, तो आप अपनी लाइफ कैसे बताओगे मुझे, वैसे बताना है आपको। जब भी आपको बोले कि मैं किताब, मैं पुस्तक बोल रही हूँ, तो समझ लेना वहाँ पे आपको पुस्तक की आत्मकथा लिखनी है। कहीं पर बोले मैं किसान बोल रहा हूँ तो वहाँ पे आपको किसान की आत्मकथा, मैं सड़क बोल रही हूँ तो सड़क की आत्मकथा। सो यू शुड, उस समय आप लोग वो, वो चीज़ वो बन ही जाओ। ठीक है, जब वो बोले मैं पुस्तक बोल रही हूँ तो आप पुस्तक बन ही जाओ और सोचो अगर मैं पुस्तक होता तो लोग मेरे साथ क्या करते। ठीक है, जैसे आप पुस्तक के साथ व्यवहार करते हो वैसा उसमें लिखना है। ठीक है, चीर फाड़ मत लिखना कि मैं लोग, हम लोग पुस्तक को फाड़ के फेंक देते हैं, ऐसा नहीं लिखना है। ठीक है, तो आत्मकथा में सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात आपको ऐसा लिखना है कि जैसे आप वही हो। ठीक है, मैं किसान बोल रहा हूँ, मेरा जन्म यहाँ हुआ था, मैं, मेरा, मैं, मेरा, मुझे, यही सब लिखना है आपको। ठीक है, ऐसा नहीं लिखना है एक किसान था, उसके दो भाई थे, तीन बहन थे, ऐसा नहीं लिखना है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, इसको कभी आपको मारना नहीं है। ऐसा नहीं लिखना है आत्मकथा के लास्ट में कि इसके बाद मेरी मृत्यु हो गई, ठीक है, और मैं इस संसार को छोड़ के चला गया, ऐसा बिल्कुल नहीं लिखना है। बिकॉज अगर आपकी मृत्यु हो गई है तो आप बोल कैसे रहे हो, यू आर लिविंग. ठीक है, आपको अपनी डेथ नहीं दिखानी है, अपने आप को आपको जिंदा बताना है। ओके, ये इंपॉर्टेंट बात है। आफ्टर दैट तीसरी इंपॉर्टेंट बात, कभी भी आत्मकथा लिखो तो उसमें एक शायरी ज़रूर लिखो। ठीक है, शायरियाँ तो हम लोग भी काफ़ी ज़्यादा किया करते थे, मतलब कविताएं लिखा करते थे। मुझे कविता लिखने का काफ़ी शौक़ था, तो दैट इज़ शायरी बन गई वही। ठीक है, तो शायरी से शुरू करो, मतलब छोटी सी दो पंक्ति लो और राइम बना के शुरू करो। जैसे देखो यहाँ पे शुरू किया है, पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा भी, और फिर उसके बाद आगे बढ़ो। ठीक है, उसके बाद शुरू करो। तो ये तीन चार इंपॉर्टेंट बातें हैं। और वह पूरा जब लिखो आप आत्मकथा तो उसमें आपको मुहावरे का यूज़ करना है, कहावत का यूज़ करना है, और अगर कोई भावुक आत्मकथा है तो उसको बहुत ज़्यादा भावुक बना देना है, उसमें कोई फ़नी चीज़ नहीं ऐड करनी है। अगर कोई अच्छी आत्मकथा है तो उसको और अच्छा बना देना है, मतलब मौसम के हिसाब से रहना है। अगर उसमें बोल दिया भावुक तो आपको वहाँ पे मजाक मस्ती नहीं डालना है। जैसे घायल सैनिक की आत्मकथा देखो कैसे शुरू हुई है। भरा नहीं जो अब भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। ठीक है, मतलब वह दिल दिल नहीं है, वह पत्थर है जिसमें अपने देश के लिए प्यार नहीं है। भरा नहीं जो भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, ठीक है, जिसके अंदर भाव नहीं है, जिसके अंदर रसधार नहीं बहती है, वो हृदय कैसा है, वो पत्थर है। ठीक है, जिसके जिसके दिल में प्यार नहीं है देश के लिए। जी हाँ, मेरी आत्मकथा रंगीन नहीं रोमांचक है। विलास से ही सैनिक शिक्षा प्राप्त कर ली। ठीक है, शुरू से ही मैंने सैनिक शिक्षा प्राप्त कर ली। पैराग्राफ करके लिखना आप लोगों को। इवेंचुअली ये मैं अलग तरीके से लिखता हूँ, इसलिए आप लोग देखते होगे कभी-कभी एक दो वर्ड गायब रहता है, बता नहीं सकता मैं कौन से मेथड से करता हूँ, वरना आप भी करने लगोगे। मशीन गन, राइफल, टैंक, तोप आदि चलाने नहीं, साहस से भी भरी हुई है। मेरी आत्मकथा में सिर्फ यही सब नहीं है, साहस भी भरा हुआ है। ठीक है, शुरू ऐसे ही करो। जी हाँ, आज मैं आपको अपनी आत्मकथा सुनाने वाला हूँ। मेरी आत्मकथा सुन के, ठीक है, मेरी आत्मकथा सुन के आपके आंखों में आंसू आ जाएगा, ऐसा मतलब थोड़ा सा बना देने का। मैं हूँ भारतीय सैनिक। मेरा जन्म सह्याद्री के पहाड़ी प्रदेश में हुआ था। हमारे इलाके में खेती बाड़ी के लायक ज़मीन बहुत कम थी, इसलिए बहुत से लोगों बहुत से लोग सेना में भर्ती हो जाते थे। हमें बचपन से ही विशेष रूप से शारीरिक तालमी तालीम दी जाती थी। मतलब इनके यहाँ पे खेती करने के लिए ज़मीन नहीं थी, तो अगर ज़मीन होती तो सब लोग फार्मर बनते, तो अब फार्मर बनने का कोई है ही नहीं, तो क्या करें, गाँव वाले हैं। ठीक है, पढ़ाई लिखाई भी अच्छी होती होगी, बट ये लोग कहाँ जाते थे, ये ज़्यादातर आर्मी में जाते थे। तो ये भी आर्मी में भर्ती हो गए, तो खेती बाड़ी ना करके इन लोग यही किया करते थे। हमें बचपन से ही विशेष रूप से शारीरिक तालीम दी जाती थी। ठीक है, फिजिकली इनको ट्रेन किया जाता था। मेरे दादाजी एक सैनिक थे, मेरे पिताजी भी एक सैनिक थे और उन्होंने अनेक वर्षों तक सेना में रहकर भारत माता की सेवा करने का अवसर प्राप्त किया। मेरे मन में भी पिताजी की तरह एक सैनिक बनकर भारत माता की सेवा करने का प्रबल अभिलाषा थी। ठीक है, भारत माता की सेवा करने की प्रबल अभिलाषा, अभिलाषा मतलब इच्छा, तो इनके भी अंदर इनके पिताजी की तरह इच्छा थी। अंततः जवान होते होते मैंने घुड़सवारी, तैरना, पहाड़ पर चढ़ना सीख लिया। लास्ट में इन्होंने अपनी ट्रेनिंग कंप्लीट कर ली, लगभग लगभग सब कुछ सीख लिया। इसको और भावुक बनाने के लिए आप लोग डाल सकते हो, जैसे जो कारगिल युद्ध हुआ था, कारगिल युद्ध में मेरे पिताजी को आ, मेरे पिताजी ने बड़े साहस से आ, जो भी एनिमी लोग थे, जो भी दुश्मन लोग थे, उनका सामना किया था, परंतु उनकी मृत्यु हो गई उस युद्ध में। पर हमें गर्व है कि हमारे पिताजी ने अपना जीवन भारत माता को सौंप दिया, भारत माता की रक्षा करने में सौंप दिया। ठीक है, या फिर व्यतीत कर दिया। तो अगर उनकी डेथ हो जाए, थोड़ा सा और भावुक बना सकते हो तो और अच्छा रहेगा। ठीक है, जैसे ये तो मैंने नोट्स से लिया है, नोट्स से उठाया मैंने, खुद से लिखता तो मैं इसमें वो सब भी इंक्लूड करता, बट टाइम जाता उसमें।
आखिर वह दिन मेरे जीवन में आ ही गया जिसका मुझे हर पल इंतजार रहता था। कौन सा दिन? भर्ती होने का। मेरी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं था। मैं महाराष्ट्र के एक सैनिक स्कूल में भर्ती हो गया। चंद दिनों में ही मेरी मेहनत रंग लाई। मैंने जे मैंने जा में निपुण हो गया, ठीक है, जंग में निपुण हो गया यहाँ पे रहेगा। मैंने बोला ना, ये मैं जहाँ से करता हूँ वहाँ से थोड़ा सा प्रॉब्लम हो जाता है। जंग में निपुण हो गया। साथ ही कार, मोटर, ट्रक चलाने में भी अनेक प्रमाण प्राप्त प्रमाण पत्र भी प्राप्त किए। युद्ध स्थल की कार्यवाही, फायरिंग और गोलंदाजी, ठीक है, की काफ़ी अनुभव भी प्राप्त किया। मेरे सबसे पहले भारत चीन सीमा पर भेजा गया। इनको सबसे पहले कहाँ भेजा गया? इंडिया चाइना बॉर्डर पर। मैं वहाँ अपने साथियों के साथ देश की रक्षा करने में लगा ही था, तभी अक्टूबर में मुझे सबसे पहले भारत चीन सीमा पर भेजा गया। आ, मैं वहाँ अपने ठीक है, 1932 में एक दिन चीनी सैनिकों ने हमारे चौकी पर अचानक हमला कर दिया। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा मिसप्रिंट हुआ है, हमला कर दिया आएगा, और यहाँ पे भी थोड़ा सा हुआ है, I don't know यहाँ पे क्या लिखा था, लीव it. वे सैकड़ों थे, ठीक है, सौ लोगों ने लगभग हमला किया, जबकि हम लोग सिर्फ तीस थे। फिर भी हमने उन्हें नाको चने चबे चने चबवा दिए, मतलब उनको हरा दिया। अकेले मैंने चालीस चीनियों को मौत के घाट उतार दिया। ठीक है, चालीस मत लिख देना आप लोग। अकेले इन्होंने चालीस लोगों को गोली मार के इन मौत के घाट उतार दिया, तो बचे कितने? साठ। साठ वर्सेस तीस। अब किसका पलड़ा भारी है? अभी भी इनका भारी है, तो इन्होंने फिर और लोगों को मारा होगा। देखो क्या हुआ। परंतु दुख तब ज़्यादा हुआ जब हमें पता चला कि हमारे बीस सैनिक भाई शहीद हो गए। मतलब तीस में से बीस भाई इनके भी शहीद हो गए थे। तीन चार सौ सैनिक के सामने हम दस कहाँ टिक पाते थे। तभी पता चला कि हमारी सहायता के लिए सैकड़ों भारतीय सैनिक आ गए हैं। हमारी ताकत बढ़ती देखकर चीनी सैनिक नौ दो ग्यारह हो गए। इनकी ताकत बढ़, मतलब जैसे इनको देखा कि बहुत ज़्यादा पब्लिक आ रही है मदद करने के लिए, भाग गए उन लोग। सन 1932 में चीन से और 1935 में से पाकिस्तान से सेना से लड़ा। 1932 में चीन से लड़ाई हुई और 1935 में इनसे पाकिस्तानी सेना से लड़ाई हुई। सॉरी गाइस, ये उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ है, ठीक है, मैंने इनको बत्तीस बोल दिया। तो 1965 में मैं अपने बहादुर साथियों के साथ लाहौर तक चला गया। यदि ताशकंद समझौता ना होता तो हमारी छावनी लाहौर में होती। ठीक है, मतलब उसमें जो हम लोगों का एक संगठना हुआ था, मतलब एक डील फाइनल हुई थी, जिसके बेसिस पे ये वापस आ गए थे। अगर समझौता नहीं हुआ होता तो हमारा झंडा लाहौर में होता और लाहौर हमारे कब्ज़े में होता, ऐसा इनका कहना है। ठीक है, हिस्ट्री में आप लोगों ने पढ़ा होगा। युद्ध विराम के बाद मैं अपने गांव लौटा। युद्ध खत्म होने के बाद माँ खुशी के मारे पागल हो गई। <laughs> ठीक है, ऐसा मत लिख देना।
ठीक है, पत्नी और मुन्ना दोनों बहुत प्रसन्न हुए। गाँव के लोगों को मैंने अपने अनुभव सुनाए, लेकिन कुछ समय के बाद पाकिस्तानी सेना ने कश्मीर पर आक्रमण कर दिया। देश की रक्षा यज्ञ में अपनी आहुति देने के लिए मैं चल पड़ा। जैसे ही इन्होंने सुना कि आक्रमण हुआ, तुरंत ये चल पड़े कश्मीर। कश्मीर सीमा पर हमने जी जान से पाकिस्तानी सैनिकों का सामना किया। इस भिड़ंत में मेरे पैरों में गोलियाँ लगी, फिर भी तुरंत इलाज के कारण मेरी जान बच गई। मुझे अपनी वीरता के उपलक्ष्य में भारत सरकार से वीर चक्र भी प्राप्त हुआ। आज मुझमें पहले जैसी शक्ति नहीं रही, पर जवान तो जवान होता है, फिर भी मुझे इसका गम नहीं है तथा युद्ध में लगे घाव तो मेरे जीवन के आमूल अमूल्य आभूषण है। ठीक है, होता है ना कि आ, किसी बड़े इंसान से हमें कुछ भी मिल जाए, छोटी चीज़ या फिर बड़ी चीज़ कुछ भी मिल जाए तो वो हमारे लिए अनमोल होती है। फॉर एग्जांपल सलमान खान है और आपको एक चॉकलेट दे दे तो आप उसको हमेशा याद रखोगे, हाँ इसे मुझे, खाओगे भी नहीं, साइड में रखोगे हमेशा कि हाँ इसे मुझे सलमान खान ने दिया था। तो वैसे इनके भी साथ हुआ। गोली अगर कोई छोटा मोटा गुंडा मारता तो उतना ज़्यादा इनके लिए नहीं होता, बट ये गोली उन्होंने जंग में खाई थी और लड़ते हुए खाई थी, तो ये उनके लिए अमूल्य आभूषण मतलब गहने के बराबर हैं। अब अवसर आने पर अपने प्राण तक न्यौछावर कर दूँगा, अपनी जान लगा दूँगा, मैं अपनी जान भी कुर्बान कर दूँगा। पिछले साल कारगिल युद्ध में वीरता दिखाने के लिए मेरे बेटे को भी वीर चक्र प्रदान किया गया था। ठीक है, मतलब कारगिल के पहले की बात है ये, है ना, उन्नीस सौ बासठ तो कारगिल के पहले की बात रहेगी। अच्छा, अब आज्ञा चाहता हूँ, जय हिंद। अब मैं चलना चाहता हूँ, जय हिंद। देखो ये मैं पढ़ता गया पढ़ता गया पढ़ता गया, आपको कोई भी पॉइंट पे बोरिंग नहीं लगा होगा। तो यही चीज़ चाहिए, बोरिंग नहीं लगना चाहिए। और देखो जब ये कहा कि अब आज्ञा चाहता हूँ तो हमें ऐसा लगा ना कि नहीं नहीं थोड़ा और सुनना चाहिए था, थोड़ा और सुनना चाहिए था। दैट्स द पॉइंट. वो जिस दिन लग गया ना उस दिन सात मार्क्स आपका फिक्स है या फुल मार्क्स आपका फिक्स है। अभी तो आप लोगों का हो सकता है आठ का दे देते हो, छः का दे देते हो, बस बस जो असली वेटेज है वो सात मार्क्स का ही है। फिर इसके बाद लास्ट में भी डाल सकते हो कविता, वैसे एक ही बार डालो ज़्यादा बेटर रहेगा। तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। मतलब इन्होंने अपना तन दे दिया, मन दे दिया, जीवन दे दिया, बट ये अभी भी चाहते हैं कि मुझे अपनी धरती को, मुझे अपनी धरती माता को कुछ और भी देना चाहिए। तो वही कह रहे हैं, तन समर्पित, मन समर्पित और यह जीवन समर्पित, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ, चाहता हूँ देश की धरती तुझे कुछ और भी दूँ। ठीक है, इसी तरीके से आप लोग भी लिखे। चलिए अगले लेक्चर में मिलेंगे तो हम लोग लास्ट पार्ट करेंगे हिंदी के उपयोजित लेखन का। उसके बाद हम लोगों का हिंदी का जो उपयोजित लेखन है वो ख़त्म हो जाएगा और लास्ट टाइम लोगों का निबंध लेखन, आई डोंट थिंक कि उसकी आपको ज़रूरत है। निबंध वगैरह तो आप लोग खुद भी समझते हो अच्छे से। चलो, क्योंकि ऐसा ही लिखते हैं वो ना, पहले थोड़ा सा पोयम वगैरह टाइप में डाल देने का, फिर पूरा राम कथा सुना देने का। वैसे कोशिश करना कि aatmkatha ही लिखना, निबंध मत लिख के आना। चलो अगले लेक्चर में मिलते हैं।